हेलो गाइज मैं हूँ अमित और आपका स्वागत करते एक्सप्रिमेंट जाएंके और एक फ्रेज वीडियो में तो आज हम लोग बनाने वाले वाल का ही टेस्ट रूम और उस रूम के साथ करने वाले कुछ मज़ेदार एक्सप्रिमेंट तो गाइज चलिए घर को बनाते हैं और फिर करते एक्सप्रिमेंट तो गाइज इस हमारे ही टेस्ट रूम को बनाते बनाती हमारा हालत खराब हो चुका है इसके अंदर जाने में अभी तो बहुत डर लग रहा है लेकिन जाना तो पड़ेगा तो चैलेंज शुरू करता है उससे पहले थोड़ी रेस्ट कर लेते हैं गाइज गर्मी से हालत एकदम खड़ाब है तो आपको बाहर की टेमपरेचर दिखाते हैं हुआ है थार्टी नाइन लगभग थार्टी नाइन डिग्री सेल्शियास है तो इसको अंदर रख देते हैं यह जो प्लास्टिक है यह जो काला प्लास्टिक है इसमें ना फीट को यह एब्सॉर्ब कर लेता है अंदर जो अंदर का जो टेमपरेचर बहुत ज्यादा तरी देर तक रहे यानि कि हमारा चैलेंज है इतक अंदर एक घंटे की तो हम लोग अभी चैलेंज का शुडु करने वाले है और देखने वाले कि एक गंटा इसके अंदर बिता सकते है की नहीं जो कि मैं ठाटा घредY है , अबने जाहाँ हैँ जान अंदर जाँ दो इसको सच कर लेता है अभी सिर्फ आठ मिनिटी हुआ है आठ मिनिटी साथ मिनिट कुछ सेकेड़ी हुआ है हमें अंदर आते हुए तो इतनी देर में हलत खराब हो चुका है अंदर एकदम भीग चुका है पुरा बॉड़ी कि अज़े बहुत गर्म है जो पॉलिथीन है यह भी बहुत गर्म है चारों तरफ से यह बंद है सिर्फ घुसने के लिए छोटा सा हमने गेट बनाया था वह है यह तो लाइट भी अंदर नहीं आता इसलिए हमने छोटा सा एक गेट रखता है अज़ा जब झाल अज़ा अज़ा प्राइब यह ज़ा प्राइब झाल झाल कर दो कर दो कर दो कर दो लगभब फिप्टी मीनित होने चला है और हरत बहुत खराब चुका है कि अंदर का सीन क्या है कि यह जो रूम है यह चारो तरफ से बंध है पूरी तरीके से चारो तरफ से बंध है सिर्फ एक ही तरफ है तरफ से धूप आ रहा है जो कि अंदर लाइट भी आ रहा है नहीं तो अंदर अंदर होता गाइस यह जो हमारा टेंपरेचर मीटार है इसको नीचे रखने पर रिडिंग थोड़ा सा कम आता है लेकिन यह जो गर्मी है ना उपर से पढ़ रहा है और यह जो पॉली थीना गर्म होके नीचे ऐसा हीट वेड छोड़ रहा है कि बहुत गर्म लग रहा है तो इसको पर का ऑलि थीना इसके साब नहीं ताच किया है फिर भी यह पर टेंपरेचर जो है वो 47 तक पहुझ गया है इसको हमने टाच नहीं किया है थोड़ा जांध है इसके बीच में फिर भी जो टेंपरेचर है बहुत जच्छय पहुझ किया Um और और गाइस हमारा एक घंटे का जो चैलेंज था वो अभी पूरा हो चुका है अब भी बाहर चलते हैं गाइस पहली बार ना ऐसे लग रहा है कि धूप में आके मज़ा लग रहा है अंदर चारों तरफ से गर्मिया लगवक फॉर्टी सेवें फॉर्टी एट डिग्री तक गर्मी थी और अंदर बिल्कुल हाव भी नहीं था इसलिए हलत बहुत खराब हो चुका है हम लोगों का पुरा भीग चुका है हम लोग एक घंटा हम दोनों ने मिल के सर्भाइब कर लिया है कोई भी जीता नहीं कोई भी हारा नहीं इसलिए टाय आप हो चुका है तो आपने देखा कि वर्ल का ही टेस्ट रूम कैसा हो सकता है उसके अंदर कितनी टेंपररेचर हो सकती है तो गाइस अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कर दीजिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए तो मिलते हैं नेक्ट वीजियो में तब तब के लिए टाटा बाइबाई